नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। आप देखना शुरू कर चुके हैं मध्य प्रदेश की महाडिबेट। मैं हूं अपर्णा मौजम। आज बात नया प्लान, नई सरकार और विपक्ष पर हमला जोरदार। दिल्ली में NDA संसदीय दलों की बैठक हुई, जिसमें Narendra Modi को NDA का लीडर चुन लिया गया है।
माननीय Narendra Modi जी के नाम का प्रस्ताव करता हूं।
इसका मैं मन से समर्थन करता हूं।
तो नया प्लान, नई सरकार, विपक्ष पर हमला जोरदार। संसद के पुराने भवन में NDA संसदीय दल की बैठक को संबोधित करते हुए Narendra Modi अपने पुराने अंदाज में नजर आए, जहां विपक्ष पर जोरदार हमला बोला। Narendra Modi ने कहा कि चुनाव से पहले ईवीएम पर सवाल उठाए जा रहे थे, लेकिन अब ये शोर सुनाई नहीं दे रहा। विपक्ष तकनीक पर जनता में भ्रम फैला रहा है। जनता के जनादेश और ईवीएम ने विपक्ष के मुंह पर लगा दिया है ताला। NDA का ऐलान, मोदी को कमान।
माननीय Narendra Modi जी के नाम का प्रस्ताव करता हूं।
पीएम का संबोधन, 3.0 का बताया प्लान।
जो 10 वर्ष हमने काम किया है वो तो ट्रेलर है, और वो मेरा चुनावी वाक्य नहीं था, ये मेरा कमिटमेंट है।
विपक्ष का भ्रम आंकड़ों से बेदम।
4 जून शाम आते आते उनको ताले लग गए, ईवीएम ने उनको चुप कर दिया।
NDA का जोड़ 2029 तक टूटेगा नहीं।
गठबंधन के इतिहास में अगर आंकड़ों के हिसाब से देखें तो ये सबसे मजबूत गठबंधन की सरकार है।
NDA संसदीय दल ने Narendra Modi को अपना नेता चुन लिया है। अब 9 जून को Narendra Modi तीसरी बार पीएम पद की शपथ लेंगे। उधर Narendra Modi ने विपक्ष पर जोरदार हमला बोला है। आज मध्य प्रदेश की महाडिबेट इसी पर। तो आज NDA का नेता Narendra Modi को चुन लिया गया। Narendra Modi ने भी कहा कि जिम्मेदारी को मैं स्वीकारता हूं, आशीर्वाद भी लिया वरिष्ठ नेताओं से। और देखिए तस्वीर आप देख रहे हैं, राष्ट्रपति मुर्मू से मुलाकात करने के लिए पहुंचे थे Narendra Modi और तीसरी बार प्रधानमंत्री बनने जा रहे हैं। राष्ट्रपति ने उनका मुंह मीठा भी कराया है और सरकार बनाने का दावा पेश करने के लिए मुलाकात की यहां Narendra Modi ने राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू से, और इस मौके पर उन्हें मुंह मीठा कराया है राष्ट्रपति मुर्मू ने। भारतीय संस्कृति में किसी भी शुभ कार्य से पहले मुंह मीठा कराया जाना एक परंपरा है, एक रिवाज है। और यहां आप देख रहे हैं कि जब तीसरी बार प्रधानमंत्री बनने जा रहे हैं Narendra Modi, तो ऐसे में यहां राष्ट्रपति मुर्मू ने उनका मुंह मीठा कराया है। तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं एक्सक्लूसिव। आज का ये पूरा दिन शपथ से पहले की प्रक्रियाओं के पालन में ही निकला है और Narendra Modi मीडिया से मुखातिब भी हुए और इसके अलावा NDA को संबोधित भी किया उन्होंने संसद के सेंट्रल हॉल में, पुरानी संसद में, और आज जहां उन्हें NDA का लीडर चुना गया है। खैर, हम बात करेंगे नई सरकार नया प्लान, विपक्ष पर जोरदार हमला आज जो देखने को मिला है उस पर आज हम बात करने जा रहे हैं। मध्य प्रदेश की महा डिबेट में चर्चा करने से पहले आज के सवाल क्या रहेंगे जिनके इर्द गिर्द आज की महा डिबेट रहेगी, उन सवालों को एक बार देख लेते हैं। तो आज की महा डिबेट में पहला सवाल रहेगा ईवीएम पर सवाल, अब क्यों है ताला? कल तक हर परिणाम में आने के बाद ईवीएम को लेकर उठते थे सवाल। झूठ के सहारे है क्या इंडिया गठबंधन? तीसरा सवाल, लोकतंत्र पर क्या भ्रम फैलाया जा रहा है? इन तीनों ही सवालों के इर्द गिर्द आज की ये महा डिबेट रहेगी। हमारे साथ खास मेहमान जुड़ चुके हैं। कौन कौन मेहमान हैं आपका परिचय उनसे करवा देते हैं। मेरे साथ जुड़े हुए हैं कांग्रेस के प्रवक्ता हैं अमित शर्मा जी, bjp के प्रवक्ता हैं पंकज चतुर्वेदी जी, धनंजय प्रताप सिंह जी हैं वरिष्ठ पत्रकार हैं, और साथ ही स्टूडियो में बतौर पॉलिटिकल एनालिस्ट ज्वाइन किया है हमें आलोक वत्स जी ने। बहुत बहुत स्वागत है आप सभी मेहमानों का। अमित शर्मा जी, 400 पार नहीं लेकर आ पाई bjp के पास मेजॉरिटी वाला नंबर नहीं है, इसको लेकर लगातार विपक्ष तो हमलावर है, लेकिन आपकी खुद की स्थिति क्या है? आज तो Narendra Modi ने NDA को संबोधित करते हुए भी कहा कि पिछली तीन बार से तो आप लोगों का जो आंकड़ा है वो हमारे आज के आंकड़े से भी कम है, हमारे मतलब bjp के आंकड़े से।
देखिए अपर्णा, 400 पार जाने की बात कांग्रेस पार्टी के किसी नेता ने नहीं कही, ये स्वयं प्रधानमंत्री जी ने कहा, जिस पर आप आज डिस्कशन कर रही हैं और चैनल भी डिस्कशन कर रहे हैं। हर बूथ पर 370 बढ़ाने की बात कांग्रेस के किसी नेता ने नहीं कहा, जो नहीं बढ़ा पाए वो स्वयं प्रधानमंत्री जी ने और भारतीय जनता पार्टी के तमाम प्रवक्ता और नेताओं ने कहा, जिस पर अपन बातचीत कर रहे हैं।
और आज प्रधानमंत्री जी ने मोदी चेहरे पर चुनाव लड़ने की बात स्वयं प्रधानमंत्री जी ने, मोदी की गारंटी देने की बात स्वयं प्रधानमंत्री जी ने, जिसको उन्होंने कहा और भारतीय जनता पार्टी ने सारे चुनाव में इसको प्रचारित करने की कोशिश करी, जिस पर हम आज डिबेट कर रहे हैं। इस पर किसी कांग्रेसी ने कोई बयान नहीं दिया।
हम्म
परिणाम आ गया, जब 400 पार जाने वाले जो न जा पाए, चाहे वो भगवान राम जी के पीछे खड़े हो या धर्म के आधार पर बात कर रहे हो या कहीं ना कहीं जुमले मुजरे और तमाम हिंदू मुस्लिम और तुष्टिकरण की बात करने वाले लोग, आज मोदी सरकार सिर्फ एक चेहरा, मोदी सरकार जो सारी मीडिया हो, नेता हो, प्रवक्ता हो, डिबेट हो, हर राजनीतिक दल ने मोदी सरकार की बात पर 10 साल चर्चा करी और आज जब मोदी सरकार नहीं आई तो उसी मोदी सरकार ने आज 105 बार 3 दिन के अंदर NDA सरकार, NDA सरकार कहने का काम किया।
हम्म
और मैं धन्यवाद दूंगा उस लाल किताब संविधान की राहुल गांधी जी की, जिन्होंने दिखाकर आज चेतना, संवेदना और अधिकार देने के बात को जो उठाकर कहा, आज जिसमें 2019 में संविधान की किताब को रखकर आज पैर पड़ने का, उनको सर पर माथे पर रखने का काम प्रधानमंत्री ने 19 में नहीं करा था। आज जो सेंट्रल हॉल में मीटिंग हुई है उसमें किताब भी रखी गई और संविधान को पढ़ने का काम भी किया गया।
ठीक है, यानी कि आप ये कह रहे हैं कि कांग्रेस ने मजबूर कर दिया संविधान को नमन करने के लिए, कांग्रेस ने मजबूर कर दिया कि वो NDA का नाम ले रहे हैं।
ये जनता कह रही है अपर्णा, अपर्णा कांग्रेस नहीं कह रही, ये जनता ने दिखाया है, इसीलिए पढ़ रहे हैं।
ठीक है, अच्छा,
2019 में प्रधानमंत्री जी ने नहीं करा था।
तो सिंगल लार्जेस्ट पार्टी तो अभी bjp कैसे बन गई? जनता ने तो वोट दिया होगा ना।
अरे सिंगल, सिंगल लार्जेस्ट पार्टी बन गई। आप और हम ही डिबेट करते थे कई बार, अपर्णा bjp 400 पार जा रही है, ये देख लीजिए, छू लिया आंकड़ा, चमत्कारी चेहरा मोदी का।
हम्म ठीक है,
अब वो चमत्कार जनता ने उनका स्वयं समाप्त कर दिया।
ठीक है, जवाब ले लेते हैं।
हम तो रोजगार की बात कर रहे थे, अधिकार की बात कर रहे थे और जनता के बीच लड़ने का काम कर रहे थे।
जनता के सरोकार की बात कर रही थी कांग्रेस, इसीलिए आज निन्यानवे पर भी पहुंच गई है। मजबूत विपक्ष के तौर पर bjp के सामने भी खड़ी है। पंकज जी,
देखिए, जिनकी पार्टी के नेता देश भर में दो सौ पंचानवे सीटों की बात करते थे, सौ पर नहीं पहुंच पाए, पंचानवे के आसपास हैं। जिनकी पार्टी के नेता Madhya Pradesh में पंद्रह सीटों को जीतने का दावा करते थे, उनतीस में उनतीस में जीरो बचे। यदि सर्वे आज आया Madhya Pradesh में मीडिया का, वो सर्वे बता रहा है कि कांग्रेस पार्टी ने Madhya Pradesh के दो सौ तीस विधानसभा क्षेत्रों में से दो सौ चौदह में पराजय, पराजित हुई कांग्रेस पार्टी। कमलनाथ जी अपनी विधानसभा सीट पर हार गए।
कांतिलाल भूरिया जी के पुत्र अपनी सीट पर पिताजी को नहीं जीता पाए। ये स्थिति कांग्रेस पार्टी की मध्य प्रदेश में। तो जिनके दो सौ पंचानवे के दावे फुस हो गए, पिछले दो तीन चुनाव मिलाकर पिछले तीन चुनाव में जो सौ तक नहीं जा पाए, वो भारतीय जनता पार्टी से सवाल कर रहे हैं जिसकी सबसे बड़ी मेजोरिटी है। इनकी पूरी गठबंधन की सीटें जोड़ लें अपर्णा जी, तो भी ये भारतीय जनता पार्टी के अकेले बराबर नहीं, ये पूरे गठबंधन की बात कर रहा हूं।
हम्म।
इस गठबंधन की, गठबंधन कैसा, तृणमूल कांग्रेस के यूसुफ पठान बहरामपुर से कांग्रेस पार्टी के अधीर रंजन चौधरी जी को हराते हैं, कांग्रेस पार्टी के चरणजीत चन्नी जलंधर में आम आदमी पार्टी के कैंडिडेट को हराते हैं, केरल में राहुल गांधी जी कांग्रेस कम्युनिस्ट पार्टी की एनी राजा को हराते हैं, बंगाल में कमल साथ।
अरे पंकज जी, ऐसे तो ओडिशा में नवीन पटनायक आपको पिछले दस साल से बिना शर्त के समर्थन दे रहे थे, इस बार तो आपने उन्हीं का किला ढा दिया ना।
ये अरे गठबंधन, अरे अब अपने गठबंधन था क्या? गठबंधन तो नहीं था ना उनसे। आज जनता दल बीजू जनता दल को हराकर bjp सरकार बनी ना, ये तो गठबंधन है, इसी को कहते हैं ठगबंधन।
हम्म।
और जिनको जनता ने लगातार तीसरे चुनाव में जनादेश नहीं दिया, ईवीएम की बात करते थे, जयराम रमेश जी ने कहा 150 कलेक्टर से Amit Shah जी ने बात करी 4 जून को, आज तक प्रमाण नहीं है।
हम्म।
ईवीएम पर संदेह व्यक्त करते थे, तब मौन क्यों है? आज लेकर आए ईवीएम के खिलाफ प्रमाण। सत्रह सी की बात करते थे, फॉर्म की, कोर्ट चले गए, चुनाव आयोग चले गए, कितनी शिकायतें करी। देश के लोकतंत्र को बदनाम करने का जो षड्यंत्र कांग्रेस पार्टी ने रचा, वो सबके सामने क्या नहीं किया।
हाँ, जवाब लेंगे इस पर पंकज जी, पंकज जी अमित शर्मा जी से कि ईवीएम कहाँ चली गई अब, लेकिन आगे बढ़ते हैं। धनंजय जी, मध्य प्रदेश के अंदर देश में कांग्रेस नतीजों से उत्साहित है, लेकिन मध्य प्रदेश कांग्रेस के लिए मैथ्स कह लीजिए, केमिस्ट्री कह लीजिए, ऐसा विषय बन गया जिसमें वो फेल हो गई, पहली बात। दूसरी बात, bjp वाले भी क्यों गदगद हो, क्योंकि उन्होंने भी लक्ष्य रखा था सेवेंटी परसेंट वोट प्रतिशत बढ़ाने का, वो भी नहीं हो पाया, सिर्फ एक प्रतिशत ही वोट परसेंटेज जो बढ़ा पाए हैं।
देखो अपर्णा जी, ये बात तो आप सही कह रहे हैं कि कांग्रेस का अगर हम ओवरऑल प्रदर्शन देखें पूरे देश में तो कुछ सुधरा है, काफी हद तक सुधरा है और उसी से अमित शर्मा जी इतने उत्साहित हैं।
हम्म।
लेकिन थोड़ा सा कांग्रेस को मध्य प्रदेश की तरफ भी नजर डालना चाहिए। ये वही मध्य प्रदेश है अपर्णा जिसमें 2023 में कांग्रेस सरकार बनाने का दावा कर रही थी। ये स्थिति आ गई थी कि कैबिनेट के नाम तय होने की तैयारी चल रही थी और जब परिणाम आए तो कुछ और हो गया। छियासठ के अंक पर रुक जाकर रुक गई कांग्रेस। उसके बाद देखिए कांग्रेस ने सुधार के प्रयास किए, कमलनाथ को हटाकर जीतू पटवारी को आई, प्रयास भी हुए, Lok Sabha चुनाव में भी पूरी तैयारी के साथ कांग्रेस लड़ी, लेकिन देखिए शुरुआत से कांग्रेस हाशिए पर रही। खजुराहो और इंदौर सीट से कांग्रेस के कैंडिडेट गया थे, एक समाजवादी पार्टी को सीट दी थी, वहां के कैंडिडेट ने हस्ताक्षर ही नहीं किया। ये संभव है ऐसा?
हम्म।
कांग्रेस उनका कैंडिडेट ऐसा ढूंढे कि वो गायब हो गया क्या? उसके बाद कांग्रेस के लाखों कार्यकर्ता भाजपा में चले गए, कांग्रेस पार्टी के कार्यकर्ताओं का मनोबल वैसे ही टूट गया।
रिजल्ट आया तो आप देखिए जो जो छिंदवाड़ा सीट आजादी के बाद से अब तक किसी आम चुनाव में नहीं हारी थी कांग्रेस, आम चुनाव की बात कर रहा हूं, वो सीट कांग्रेस हार गई, जबकि वहां पूरी नकुलनाथ तो कैंडिडेट थे लेकिन चुनाव पूरा कमलनाथ ने लड़ा था, पूरी ताकत लगाई थी, इसके बावजूद हार गए।
हाँ। बिल्कुल।
तो कांग्रेस के लिए इस समय वाकई में चिंतन का समय है कि वो मध्य प्रदेश में दोबारा कैसे खड़ी होगी, इस पर उसको चिंतन करना चाहिए। कांग्रेस के बड़े नेता जो हैं, दिग्विजय सिंह हो, चाहे कमलनाथ हो, चाहे कांतिलाल भूरिया हो, चाहे अब जो हाशिए पे चले गए हैं उनकी बात करें हम,
और वहां पर तो ऐसा हो गया धनंजय जी कि हर कोई आ रहा है, अपनी अपनी नोटबुक खोल रहा है और हार के कारण गिना रहा है।
उनके हाशिए पर उन, अपर्णा उनके हाशिए पर जाने उन
अजय राहुल कुछ और बोल रहे हैं, यहाँ पर तमाम जो नेता हैं, चाहे आज जीतू पटवारी पहुंचे हैं, उमंग सिंघार पहुंच गए हैं, सुबह कमलनाथ पहुंच गए, तो हर किसी ने अपनी डायरी तैयार करी हुई है, हाईकमान तक वो पूरे नोट्स पहुंचा रहा है। ठीक है, आगे बढ़ते हुए आलोक वत्स जी, जो पूरी ओवरऑल सिनेरियो है, तीसरी बार प्रधानमंत्री बनने जा रहे हैं Narendra Modi, और आज कल तक उनकी बॉडी लैंग्वेज, उनके संबोधन को लेकर सवाल उठाए जा रहे थे, सोशल मीडिया पर तमाम तरह की चीजें चल रही थी, लेकिन आज वो अपने पुराने अंदाज में एग्रेसिव अटैकिंग मोड में विपक्ष पर, कांग्रेस पर खास तौर पर हमलावर दिखे हैं।
देखिए अपर्णा, एक चीज जान लीजिए कि इस देश ने इस चुनाव में एक चीज तो खत्म कर दिया, वो है मोदी की गारंटी।
हम्म।
हर चीज पर उन्होंने गारंटी दी थी और वो गारंटी देने लायक रह नहीं गए। अब बैसाखी के सहारे सरकार पर चलने की कवायद है और दोनों जो बैसाखी है, nitish kumar का पलटी मारना बा ये आपसे छिपा नहीं है।
हम्म।
बिहार में क्या, अब तो पूरे इंडिया में वो पलटू राम के नाम से ही जाने जाते हैं।
हम्म।
और रही बात चंद्रबाबू नायडू की, तो उन्होंने भी पलटा था। जब गोधरा कांड हुआ, उसके बाद जो कांड हुआ तो उन्होंने इस्तीफा मांगा था Narendra Modi जी का। अभी के स्थिति में चूंकि अभी ये मैरिज तुरंत तुरंत हुआ है, अभी हनीमून टाइम, तो अभी कुछ गड़बड़ नहीं नजर आएगा, लेकिन लेट इट कैरी फॉरवर्ड, दो चार महीना इसको बीतने दीजिए, फिर आपको स्वतः इसके अंदर दरारें नजर आने लगेंगी।
हाँ।
मेरा अपना ऐसा मानना है कि ये अगर कोई ऐसी अनहोनी ना हो तो ये पाँच साल कतई नहीं पूरा कर पाएंगे, क्योंकि बहुत से मतभेद हैं। मुस्लिम आरक्षण पर मतभेद है, आपको अग्नि अग्नि योजना पर,
सीए एनआरसी पर, एनआरसी पर भी,
एनआरसी पर, फिर ये एनआरसी कहेंगे कि बिल्कुल नहीं लाने देंगे, उसके बाद ये जातीय जनगणना की बात होगी, तो ऐसे बहुत सी चीज़ें सामने आएंगी और Narendra Modi के अंदर वो पुराना जोश और जज्बा नहीं रहेगा जिसके लिए वो जाने जाते थे, बिकॉज मजबूरी की सरकार चलेगी।
हम्म। हाँ। हम्म।
तो इसको अभी इसके बारे में कुछ भी कहना अभी बहुत अर्ली है। एक ही शब्द कहूंगा, वेट एंड वॉच।
पंकज जी, तो कांग्रेस ने विपक्ष कह भी दिया है कि विपक्ष में बैठेगा इंडिया गठबंधन और वेट एंड वॉच करेगा।
देखिए
वो भी आ, इसी फराक में है कि कब बिल्ली लपकेगी, छींका टूटेगा, फिर उनको मौका मिलेगा।
देखिए, वत्स साहब ने जो कहा उनका अधिकार है, उनके अनुभव के आधार पर कहा, और बहुत सारे राजनीतिक विश्लेषक प्रेक्षक ऐसे ही पूर्वानुमान लगा रहे हैं, लेकिन पूरा प्रतिपक्ष भी मिलकर Narendra Modi जी को तीसरी बार प्रधानमंत्री के पद की शपथ लेने से नहीं रोक पाया।
हम्म,
उनकी पूरी कोशिश थी कि चाचा नेहरू का जो रिकॉर्ड है, एक गरीब पिछड़ी जाति का चाय वाला व्यक्ति न तोड़ सके, इसके लिए पूरा यत्न तत्व प्रयत्न थे और सब कुछ किया प्रतिपक्ष ने।
अब ये सब जुमला मत फेंकिए, अब चलने वाला नहीं है सब।
सर, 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 सर सुन लीजिए, आपके बीच में नहीं बोला, क्यों परेशान हो रहे हैं आप?
सीधे नाम नाम लीजिए। अब ये जुमला और चाय वाला और गरीब, ये सब बातें अब बेमानी हो जाती हैं।
आप अरे सर मत, अरे सर, सर मत सिखाइए ना सर, सर मत सिखाइए सर, आपने बोला आपकी बात, मेरी बात सुनो सर, बुरा क्यों मान रहे हो सर?
नहीं नहीं, सिर्फ सीधा उनका नाम लीजिए।
जरूरी थोड़ी कि आपकी तर्क से सहमत हूं मैं।
मैं बुरा नहीं मान रहा हूं, देश को बुरा लगेगा ऐसे सुनना।
अरे सर आपका आदर है, पर आवश्यक नहीं ना आपकी तर्क से सहमत हूं।
सुन लीजिए, सुन लीजिए जी।
मैं ये आग्रह कर रहा हूं कि वत्स साहब जैसे बहुत सारे लोग, इनको पूरा अधिकार है अपना अनुमान व्यक्त करने का, और ऐसे कई लोग अनुमान व्यक्त करते हैं, पर इसी, इसी भारत में आने वाले पांच साल में ये गठबंधन की सरकार वत्स साहब जैसे बहुत सारे प्रेक्षकों के अनुमानों को ध्वस्त कर देगी।
हाँ पंकज जी बोलिए। हम्म,
और Narendra Modi जी ने स्पष्ट तौर पर आज कहा कि ये तो अभी ट्रेलर था, दस साल पिक्चर अभी बाकी है।
नहीं और ठीक है पंकज जी एक बात बताइए, पिक्चर तो बाकी है, लेकिन मैं यहीं पर एक आगे बढ़ूं उससे पहले एमपी कांग्रेस का, एमपी bjp का सवाल भी ले लेते हैं।
तो जिस प्रकार जी
370 प्लस होगा हर बूथ में वोट,
जी।
10% वोट परसेंटेज बढ़ाया जाएगा, नहीं बढ़ा तो उस पर भी तो आप अवलोकन कर रहे होंगे ना, आत्ममंथन कर रहे होंगे ना।
जी जी। देखिए, अगर दो संदर्भ बात करें, Madhya Pradesh के संदर्भ में दस परसेंट से ज्यादा वोट बढ़ा, Madhya Pradesh के हर बूथ पर तीन सौ सत्तर से ज्यादा वोट बढ़े, इसीलिए Madhya Pradesh में भारतीय जनता पार्टी का मत प्रतिशत है साठ दशमलव तीन एक प्रतिशत।
नहीं लेकिन 58% था सर आपका पिछली बार।
और अरे मेरी बात तो सुनिए आप, और कांग्रेस का जो वोट परसेंट है वो उस अट्ठाईस परसेंट कम है, उससे अट्ठाईस परसेंट कम है।
जी, 2% गिरा है। हाँ
और ओवरऑल सिनेरियो की बात करें तो भारतीय जनता पार्टी का जो परसेंटेज अड़तीस परसेंट था उससे पॉइंट सेवन कम हुआ है और वन परसेंट कांग्रेस का बढ़ा है।
हम्म
ये ओवरऑल सिनेरियो की बात है। तो मुझे लगता है Madhya Pradesh के संदर्भ में भारतीय जनता पार्टी जो तय किया था कि अब की बार उनतीस के उनतीस कमल की माला भारतीय जनता पार्टी Madhya Pradesh की ओर से प्रधानमंत्री जी को समर्पित, तो वो है।
ठीक है, तो आपने मतलब डिसीजन हासिल कर लिया है।
पूरे प्रतिपक्ष ने ताकत लगा ली। और मैं एक बस समाप्त कर रहा हूं, मोदी जी की गारंटी थी, है और रहेगी, निश्चिंत रहे प्रतिपक्ष इससे।
अच्छा अमित शर्मा जी, आ, कैसे देश में तो राहुल गांधी विपक्ष के नेता के तौर पर या कहें कि मतलब एक मजबूत विपक्ष के तौर पर लड़ाई लड़ने का संदेश दे रहे हैं, लेकिन Madhya Pradesh में तो कांग्रेस के तो इतने सिर निकल आए हैं, सबकी जुबान पर अलग अलग स्वर है, हर कोई मुखर हो रहा है हार के नतीजों को लेकर।
कितनी लॉबी है, कब तक चलेंगे ये गुट, तमाम गुट?
नहीं अपर्णा जी, आपने ठीक बात कही। जैसे भारतीय जनता पार्टी में उत्तर प्रदेश में एक दूसरे के कपड़े फाड़े जा रहे हैं और कोई कोई बयान दे रहा है कि इसका कारण है, कोई विधायक बयान दे रहा है कि उनके कारण हार गए, कोई योगी पर हार गए, स्मृति ईरानी जी ने योगी पर और तमाम भारतीय जनता पार्टी उत्तर प्रदेश पे, ऐसे हालात मध्य प्रदेश में नहीं है, भले ही हम उनतीस हार गए। और अब मैं आपको एक बात बताऊं कि अभी पंकज जी बोल रहे थे पैंतीस दशमलव दो प्रतिशत मध्य प्रदेश में पोलिंग बूथ का वो परसेंटेज है जहां पर तीन सौ सत्तर भी वोट बढ़ना तो छोड़ दीजिए, पहले के नहीं पढ़ पाए जो भारतीय जनता पार्टी के Lok Sabha के नुमाइंदे जीते हैं।
हम्म।
अब दूसरी बात, आठ Lok Sabha ऐसी हैं जहां कांग्रेस ने जो पहले चार लाख से हारी थी, तीन लाख से हारी थी, उस हार को vote of percentage polling booth wise कम कर कर हम चालीस हजार पर ले आए, हम पचपन हजार पर ले आए, हम पैंसठ हजार पर ले आए।
हम्म
ऐसे नंबर ऑफ पोलिंग को मध्य प्रदेश में कम कराए। निसंदेह हमने दस साल मंथन करा, चिंतन करा।
हम्म
आज शायद राहुल गांधी को चिंतन करना चाहिए, मंथन करना चाहिए, थोड़ा प्रधानमंत्री जी भी मंथन कर ले पंकज जी के, कि आज जो बनारस में जिस तरीके से अपर्णा में बात खत्म करूंगा, अपर्णा में बात खत्म करूंगा कि दस साल के प्रधानमंत्री और मोदी सरकार चमकाने वाले, मोदी का चेहरा चमकाने वाले, उस बनारस ने पांच लाख से जीतने वाले प्रधानमंत्री जी को डेढ़ लाख पर खड़ा कर दिया।
पंकज जी के मतलब प्रधानमंत्री देश के होते हैं ना। जी जी हाँ हाँ।
थोड़ा आत्मचिंतन प्रधानमंत्री जी को भी करना चाहिए। और एक बात और चिंतन भारतीय जनता पार्टी को करनी चाहिए, जिस धार्मिक आधार पर भारतीय जनता पार्टी राजनीति करती है, क्या हर्ष हुआ अयोध्या का, क्या रिजल्ट आया चित्रकूट का, क्या रिजल्ट आया रामटेक का, क्या रिजल्ट आया नासिक रामेश्वरम का, क्या रिजल्ट आया खाटू श्याम का, क्या रिजल्ट आया मेहंदीपुर बालाजी का। इनको रिजल्ट का अध्ययन करें। अब जनता समझ गई है, हिंदू मुस्लिम हिंदू मुस्लिम तुष्टीकरण पर राजनीति नहीं होगी।
ठीक है।
अगर अब चुनाव होंगे तो राहुल गांधी ने बता दिया, संविधान पर, रोजगार पर, अधिकार पर और लोगों की हिस्सेदारी पर चुनाव होगा।
ठीक है।
ये पंकज जी को और bjp को समझना चाहिए।
पंकज जी मुद्दे तय कर दिए राहुल गांधी ने, मुद्दे तय कर दिए कांग्रेस ने।
देखिए, मुझे लगता है कि जिनको जनता ने अपना नेता तय नहीं किया वो क्या मुद्दे तय करेंगे। जिनकी दुर्दशा ये है कि तीन चुनाव के बाद ही भारतीय जनता पार्टी के कुल मतों के आसपास ठगबंधन नहीं आ पाया, वो भारतीय जनता पार्टी करेंगे चिंतन करें। जिनकी चिंताजनक स्थिति मध्य प्रदेश में है कि दो सौ तीस विधानसभाओं में से दो सौ चौदह विधानसभाओं में हार गए, कमलनाथ जी अपनी सीट पर पुत्र को नहीं जिता पाए, विक्रांत भूरिया कांग्रेस के विधायक अपनी सीट पर पिताजी को नहीं जिता पाए, दिग्विजय सिंह बमुश्किल अपनी सीट पर जीत पाए, बाकी सातों हार गए। तो जो मध्य प्रदेश में यदि इस Lok Sabha चुनाव का परिणाम देखें तो सोलह विधानसभा सीटों पर जीते, वो भारतीय जनता पार्टी को चिंता की नसीहत दे रहे हैं।
हम्म।
जो तीन चुनाव के बाद भी चवालीस, चौवन और अब सौ के नीचे है, वो bjp को सलाह दे रहे हैं।
ठीक है, ठीक है, एक ठीक है, एक फाइनल कमेंट धनंजय जी।
आप देखिए तो स्थिति कि जिनकी खुद की
ठीक है धनंजय जी, एक
धन अपर्णा,
दुर्दशा है वो सलाह दे रहे हैं।
फाइनल कमेंट फिर आपसे।
अपर्णा, जो भारतीय जनता पार्टी आज बात कर रही है मोदी चेहरे पर, प्रधानमंत्री जी
हाँ अपर्णा जी,
ठीक है, नहीं नहीं पॉलिटिकल तो हो गया, आप थोड़ा एक एक एनालिस्ट ओपिनियन लेते हैं।
अपने 20 केंद्रीय मंत्रियों को नहीं बचा पाए, अयोध्या नहीं बचा पाए, खाटू श्याम नहीं बचा पाए,
ठीक है धनंजय जी, एक फाइनल कमेंट्स आपसे सर,
अरे भारत को
स्मृति ईरानी को
दस सेकंड में
बचा लिया।
नहीं बचा पाए, तमाम लोगों को बचा नहीं पाए, और वो 420 या 30 पर
हाँ अपर्णा बताइए।
दिखाइए धनंजय जी को मुझे।
चुनाव लड़ रही थी bjp, कांग्रेस 240 पर लड़ रही है।
जी धनंजय जी सर, ठीक है शांत जाइए
हाँ अपर्णा बोलिए ना।
अरे तीन सौ अपर्णा जी तीन सौ अट्ठाईस पे लड़ी है कांग्रेस, तीन सौ अट्ठाईस पे।
सर, एक फाइनल कमेंट आपसे सर। पंकज जी एक मिनट शांत हो जाइए,
अगर कांग्रेस के मित्र को नहीं पता तो दुरुस्त कर।
अरे आप कितने पे लड़े हैं?
तीन सौ अट्ठाईस में से
आप कितने पे लड़े हैं?
मैं
निन्यानवे, हम चार सौ
मोदी
एक एक फाइनल कमेंट चाह
अट्ठाईस,
चेहरा कितने पे लड़ा था?
रही थी अपने दो और मेहमानों से भी, लेकिन लगता नहीं कि आप लोग मुझे बात करने देंगे।
मोदी चेहरा कितने पे लड़ा?
धनंजय जी
साइलेंट करो।
हाँ अपर्णा बताइए।
सर, एक फाइनल कमेंट आपसे जल्दी से।
देखिए अपर्णा जी, मैं आपकी पूरी डिबेट सुन रहा था और जो डिबेट में ये तर्क आ रहे थे, तथ्य आ रहे थे कि मोदी सरकार जल्दी गिर जाएगी, तो मुझे ऐसा लगता है कि इसका अनुमान अभी लगाना जल्दबाजी होगा। अभी 2025 में बिहार के विधानसभा चुनाव होने हैं, तो 2025 तक तो मुझे लगता है कि इस सरकार को कोई कहीं से कोई खतरा नहीं है।
हम्म, चार राज्यों में विधानसभा चुनाव है, उससे पहले तो नहीं लगता है कि कुछ गड़बड़ होगी।
और 2025 में अगर परिणाम सबके अनुकूल आए तो तो मुझे लगता है कि उसके बाद में भी सरकार चलती रहेगी।
ठीक है, ठीक है आलोक जी,
जब मनमोहन सिंह ने अल्पमत में 10 साल सरकार चलाए तो मुझे लगता है ये सरकार तो उससे बहुत ज्यादा मजबूत है और इसकी मजबूती में कोई अंतर नहीं आने वाला है।
ठीक है, हाँ आलोक जी,
चिंता है इस देशवासियों के लिए कि बार बार उनको अगर चुनाव का दंश झेलना पड़े तो ये उनके लिए, उनकी सेहत के लिए ठीक नहीं है।
हाँ
अभी तो सब कुछ सही होगा, वो आपने सही कहा वरिष्ठ पत्रकार महोदय ने, लेकिन जब ये चीजें लागू होंगी, एनआरसी, मुस्लिम रिजर्वेशन,
जो एजेंडा था जब उस पर बात होगी तब यहाँ पर किस तरह से एक राय बना पाएंगे तब देखना होगा।
सब किस तरह से रिएक्ट करते हैं लोग, इस बात है।
ठीक है, बहुत धन्यवाद आप सभी का ही मध्य प्रदेश की महा डिबेट पर शामिल होने के लिए। और तमाम जो हलचलें हैं मध्य प्रदेश से लेकर दिल्ली तक, हर हलचल आपको यहाँ सबसे पहले देखने को मिल रही है। लगातार जुड़े रहिए हमारे साथ।